Hello everyone, I am Anshu Agarwal. I hope आप सभी की CAT की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही है। और इमेजिन करो कि CAT के खास तौर से एल आर डी आई में ऐसा कोई सेट आ जाए जिसके सिमिलर सेट आप पहले कर चुके हो, तो आपके परसेंटाइल अलग ही लेवल पे नहीं पहुंच जाएंगे, क्योंकि एल आर डी आई के सेक्शन में अगर आप एक सेट भी कर लेते हो तो आपके 90 परसेंटाइल कहीं नहीं गए। सोचो, और एक सेट ऐसा आ जाए जो आपने पहले कभी किया रखा हो या उसके सिमिलर किया रखा हो, वो आपको क्या कॉन्फिडेंस देगा। और अगर वो सेट आपने जल्दी कर लिया तो डेफिनेटली गारंटी है कि एक आध सेट आप और कम से कम बना ही लोगे। और अगर दो सेट कर लिए 95 कहीं नहीं गए आपके, है ना। तो कुछ ऐसे ही हुआ था लास्ट ईयर स्लॉट 3 के सेट 1 में CAT 2022 के, है ना। ये जो सेट आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, इससे मिलता जुलता सेट मैंने करवाया हुआ है, ठीक है, हमारे वीडियो कोर्स में topic wise test series. I think जो बच्चे मेरे वीडियो देख रहे हैं ना, वो अपने topic-wise test series का I think शुरू के 2-3 वीडियो में ही एक सिमिलर सेट मिल जाएगा, है ना। उसमें वो रैंकिंग पे क्वेश्चन था कि 4-5 बच्चों के 1 टू 5 मार्क्स और अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में उनकी रैंकिंग आती है। सिमिलर ये सेट वैसे ही था, ठीक है, बिल्कुल वैसा नहीं लेकिन हाँ सिमिलर था। तो अगर आपने वो सेट किया होगा तो उसके बाद आपको इसमें कॉन्फिडेंस मिल जाता, ठीक है। तो आज मैं इस सेट को करने की आपको सबसे अच्छी ट्रिक बताऊंगा, ठीक है। तो आप वो प्रोसेस ध्यान से देखोगे तो कोई भी क्वेश्चन आगे आएगा आपसे बन जाएगा, ठीक है। तो ध्यान से क्वेश्चन करो, इसको सॉल्व करो, और ये नीचे इस पे क्वेश्चन से 1 2 3 4 5, सोचो 5 क्वेश्चन सीधे सीधे बनते हैं, ठीक है, ये है ना, ये करो। और हाँ, तब तक मैं बता देता हूँ कि अगर अभी तक आपने CAT 300 नहीं लिया, जो कि हम लोग CAT के 1 मंथ बिफोर ही लॉन्च करते हैं, है ना, जिसमें से क्वेश्चन आने के काफ़ी चांस रहते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट 300 क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। तो CAT I P mat dot com slash CAT three hundred पे जाके आप परचेस कर सकते हो। बाकी हाँ, जो लोग नेक्स्ट ईयर CAT की तैयारी कर रहे हैं वो हमारी website CAT I P mat dot com slash CAT two zero two four पे जाके कोर्स परचेस कर सकते हैं, और slash CAT two zero two five पे जाके उसके नेक्स्ट ईयर अगर किसी को CAT देना वो परचेस कर सकते हैं, ठीक है। स्लैश एफ ए क्यू में आपको हमारे कोर्स से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, अगर आपको जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो, ठीक है। चलो अब इस क्वेश्चन को करते हैं, ध्यान से सॉल्यूशन देखना, ठीक है, काफ़ी मज़ा आएगी। There are 4 neighbourhoods in a city, L T P K अपन बोल देते हैं, इनिशियल्स ले लेते हैं, L T P K. During the onset of pandemic, the number of new cases in disease of each of these neighborhoods was reordered, recorded over a period of 5 days. ठीक है, उसमें भी 5 सब्जेक्ट थे हमारे उसमें और 5 बच्चे थे, इसमें 1 2 3 4 ही हैं, आर एस टी यू था, उसमें 5 थे, बल्कि उससे ज़्यादा टिपिकल था। On each day the number of new cases recorded in any neighbourhoods was either 0, 1, 2 और 3, ठीक है, तो 0 होगा, 1 होगा, 2 होगा या 3 होगा, ठीक है। एल टी पी के दे दिए, ठीक है, थोड़ा सा वो घुमा के उन्होंने उस तरीके का बनाने का वो पैंडेमिक और ये सब करके कोशिश की गई है, ठीक है। तो अपन एक चार्ट देखो, 5 डेज है और कौन कौन है, एल टी पी के, ठीक है। अपन ऐसा कुछ बना लेते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ, ये डे 1, डे 2, ये तो पहली फुर्सत में CAT में ये काम कर ही लिया करो, ठीक है, इससे क्वेश्चन करना बहुत आसान हो जाता है। डे 4, डे 5 और एक अपन टोटल भी लिख लेंगे। अच्छा, टोटल इधर लिख रहे हैं तो एक टोटल का उधर भी बना लेना। हम्म, टोटल भले ही ज़रूरत पड़े या ना पड़े, एक इतना काम कर लिया करो, ठीक। चलो आगे, अब देखो 0 1 2 3 में ही होगा जो भी होगा, छोटी छोटी चीज़ें यहाँ पे लिख लिया करो ताकि बार बार अपन को ऊपर जाके ना देखना पड़े, ठीक। बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ आपको कोई भी सेट को अटेम्प्ट कैसे करना है, ठीक। अब पॉइंट पढ़ते हैं, और कुछ तो नहीं छूट गया, नहीं। There was at least one new case in every neighbourhood on day 1। Day 1 में इन्हें 0 कहीं नहीं देना है, ठीक है। तो इधर इस कॉलम में अपन ऐसा कुछ करके लिख लेते हैं, 0 कहीं नहीं देना है मतलब क्रॉस 0 लगा लो, अपने हिसाब से इसे बना लिया करो, ठीक है। अब फर्स्ट पॉइंट अपन को नहीं देखना है, हो गया। On each of the 5 days there were more new cases in K than in P. हर 5 डे में के में ज़्यादा केसेस हैं पी से, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, ठीक है। सेकंड पॉइंट भी हो गया हमारा। ऐसे नोटेशन करने का मतलब होता है बार बार अपन इन पॉइंट्स को नहीं पढ़ेंगे ऊपर जा जाके। The number of new cases in the city in a day kept increasing during the 5 day period, ठीक है, ये इंक्रीज हो रहा है। The number of new cases on day 3 was exactly 1 more than on day 2, ठीक है। तो डे 2 में मान लो टोटल केस थे एक्स, तो इधर एक्स प्लस 1 होगा और हर दिन बढ़ रहा है, ठीक है, ये याद रखना। ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में अगर यहाँ पे ऐसा लिखना हो तो लिख लो, ठीक, आपको ताकि याद रहे, अपने सहूलियत के हिसाब से लिख लिया करो। ये भी पॉइंट हो गया। The maximum number of new cases in a day in P was 2 and this happens only once during the 5 day period. अब कुछ डेटा देना इन्होंने चालू किया। P का सिर्फ एक ही बार 2 आएगा, है ना, तो ऐसा याद P के ऊपर यहाँ पे कहीं लिख लो 2 ओनली वंस, है ना, P के ऊपर ही लिखा है ताकि अपन को याद रहे भाई P के साथ ही ऐसा होना है। ठीक है, फोर्थ पॉइंट भी हो गया। Fifth, K is the only place to have 3 new cases on day 2। Day 2 में के के ही सिर्फ 3 केसेस आए हैं, है ना। अब इनमें से कहीं भी 3 नहीं लेना है मुझे, ध्यान रखना, यहाँ पे भी नहीं लेना, यहाँ पे भी नहीं लेना, यहाँ पे भी नहीं लेना, सिर्फ इसी में लेना था। ठीक, फिफ्थ भी हो गया। आखिरी पॉइंट में इन्होंने मेन इन्फॉर्मेशन दी है, अभी तक कुछ हम सोच ही नहीं पाते। ठीक है, total number of new cases in L T P K 12 12 5 and 14, ये दे दिया 12 12 5 14, ये है अपना पूरा। अब चार्ट को ऐसे रख लो, एक ही स्क्रीन पे देखो सब कुछ दिख रहा होगा आपको। ठीक है, कलर वलर चेंज करना है तो वो भी कर लेते हैं। ठीक, अब दिमाग लगाना चालू करेंगे, है ना। आपकी स्क्रीन पे सब कुछ दिख रहा है, ऐसा बना लेना चाहिए। अब इसी में देख देख के अपन दिमाग लगाना चालू करेंगे। अब जैसे 14 सबसे ज़्यादा दिख रहा है, 5 सबसे कम, पहला कंसंट्रेट इस पे 14 तो हो सकता है, एक तो 3 आई चुका, 3 4 ज़ा 12 प्लस 2, है ना, तो 5 ही दिन है, 12 प्लस 2 ही हो सकता है, और कोई पॉसिबिलिटी बनेगी क्या सोचो, 3 5 ज़ा तो 15 हो जाता, है ना, और अगर 3 को 3 टाइम्स लेता तो 3 3 ज़ा 9, अब बचे हुए 2 दिन में 2 2 भी लेता तो 13 आता, 14 आ ही नहीं सकता था। तो 14 की सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी है, 3 4 टाइम्स आ जाए, एक टाइम 2 आ जाए, मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर में, है ना। तो अपन नॉर्मली अभी रफली ऐसा बनाते हैं, यहाँ पे अपन 2 दे देते हैं, कलर इस कलर से करते हैं ताकि अपन को समझ में आए कि अपन ने जो खुद से कर रहे हैं वो न्यू कलर से 2 अभी रफली कर रहे हैं, है ना, एक ऐसी पॉसिबिलिटी बना लेते हैं, ठीक, क्योंकि इंक्रीजिंग ऑर्डर में भी तो देना है। ठीक, एक ही हो गई। अब देखो फाइव, फाइव टाइम्स 1 दे देता, लेकिन एक ना एक बार 2 देना है, है ना, तो 2 फिर 1 1 1 आएगा, है ना, 2 1 1 1, किसी एक में 0 देना पड़ेगा, है ना, या 2 2 टाइम्स भी नहीं दे सकता। और इसका मैक्सिमम था 2 पी का, देखो मैक्सिमम लिखा हुआ था, है ना, द मैक्सिमम नंबर ऑफ, मतलब 3 भी नहीं दे सकता, तो 2 1 1 1 ही रहेगा। ठीक है, तो 2 अब इसमें है कि 2 1 1 1 और 0 कहाँ दें, कायदे से तो अपन ऐसा देख सकते हैं 0 1 1 1 2, ऐसा कुछ भी लिख लो अभी। ठीक, एल ओ टी में 12 12, ट्वेल्व ट्वेल्व है, ठीक है, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व होता है। अच्छा, लेकिन ऊपर वाली रो में कहीं भी ज़ीरो नहीं दे सकते थे, ठीक है, तो ये वाला आप हटा दो अभी, क्योंकि गलत तो नहीं लिखेंगे, ठीक है। ऐसे पॉइंट को आपको खुद ही रिजेक्ट भी करना है, ठीक। अब देखो ट्वेल्व कैसे आ सकता है, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, एक ज़ीरो दे दूँ, ठीक है, लेकिन ऊपर ज़ीरो दे नहीं सकता, है ना, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व हो सकता है। यहाँ पे अगर मैं ज़ीरो दे दूंगा, इसमें भी ज़ीरो, तो फिर ये मैक्सिमम नहीं हो पाएगा। तो थर्ड डे में मैक्सिमम है एक्स प्लस वन, उससे एक ही कम चाहिए, तो ये भी गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। ज़ीरो ज़ीरो दो अगर आ गए, फिर भी अपनी पॉसिबिलिटी क्या बन रही है, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, या क्या बनेगी थ्री थ्री ज़ा नाइन, और फिर ट्वेल्व लाने के लिए दो दिन में वन और टू दे दो, ठीक। इतना क्लियर, क्लियर हो गया होगा। अब देखो इंक्रीजिंग ऑर्डर में ज़ीरो दे देंगे तो गड़बड़ हो जाएगी, है ना, और वन और टू फिर कहीं आएंगे ही नहीं, ठीक। और कौन सा पॉइंट था, के में हमेशा पी से ज़्यादा होंगे, वो अपन देख लेंगे, ठीक है। इसमें अभी अपन वन टू और थ्री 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 देखते हैं, वन टू थ्री थ्री थ्री, और इसमें भी वन टू आइडेंटिकल रखते हैं इसको, थ्री थ्री और थ्री। अभी बोल रहा हूँ पूरा रफली करना है आपको शुरू के दो चार मिनट, उसके बाद चीज़ें आसान हो जाएंगी, ठीक है। ट्वेल्व हो गया, ज़ीरो और थ्री वाला क्यों नहीं लिया, देखो इनको अभी अपन आखिरी के डे थ्री फोर फाइव को ना छेड़ें, इनको अपन कोशिश करते हैं मैक्सिमम इंक्रीजिंग में ही रहे, तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा इनमें दे सकते हैं वो दे दें। फिर ज़ीरो ऊपर दे नहीं सकता था, इसमें ज़्यादा लेना था तो वो भी गड़बड़ हो जाती, ठीक है। अच्छा वो एक्स और एक्स प्लस वन मैक्सिमम नहीं, वो गलती से निकल गया था क्योंकि पूरे इंक्रीजिंग ऑर्डर में ये एक्स प्लस वन से भी ज़्यादा होगा और ये जो है उससे भी ज़्यादा होगा, ठीक है। तो एक अपन ऊपर ज़ीरो देते तो फिर थ्री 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 देने पड़ते, इधर फिर थ्री दे नहीं सकता था, फिर इधर ज़ीरो देता ऊपर थ्री देता तो फिर वो इंक्रीजिंग का ऑर्डर गड़बड़ा जाता। चीज़ में आ गई, वापस से सुन लो, इधर थ्री दे नहीं सकता था, ज़ीरो देना पड़ता, ऊपर थ्री देता दो ज़ीरो आ जाते तो फिर अपना वो ऑर्डर गड़बड़ हो जाता, ठीक है, क्योंकि अपन को डे वाइज इंक्रीजिंग चाहिए। तो सबसे अच्छी कंडीशन देखो अभी यही लग रही है। अब इसमें देख लेते हैं, ज़ीरो नहीं चाहिए तो इधर वन दे देता हूँ, फिर इधर ज़ीरो इधर वन, क्योंकि एक ज़्यादा है ना तो इन्हीं में अपन एक का डिफरेंस रख के वन और टू ऐसा एक रफली बना देते हैं, ठीक। अब अपन कैलकुलेशन करना चालू करते हैं कि अपने सारे पॉइंट सही हैं कि नहीं। देखना अब मज़ा आएगी करने में। शुरू के दो चार मिनट में ये क्वेश्चन आपका I think मान के चलो टेन मिनट्स में पूरा सॉल्व होगा जाएगा मेरे तरीके से चलोगे तो। ये हो गया, एक रफली बना लिया अपन ने। देखो ऊपर वाली कंडीशन फुलफिल हो गई डे वन की, कहीं भी ज़ीरो नहीं दिख रहा, और के हर बार अपन ने ज़्यादा रखा है पी से, ये भी कंडीशन फुलफिल हो गई। अब बट डे टू और डे थ्री वाली देख लेते हैं और सारे उसके टोटल देख लेते हैं। तो इसमें टोटल अभी कितना हो रहा है फाइव, इसमें सेवन, इसमें टेन, इसमें भी टेन, थ्री और फोर में इक्वल हो गया, गड़बड़ हो गई। और इनमें एक का डिफरेंस भी नहीं, ये सेवन है और इसमें टेन आ गया, गड़बड़ हो गई, है ना। डे फाइव तो अभी ठीक है। अब देखो इसमें मुझे कुछ ना कुछ चेंज करना पड़ेगा। जीरो और वन ये तो अपन ने सेम रखा है, इन दोनों में एक का डिफरेंस ही रखना है। जीरो और वन में तो हो नहीं रहा, जीरो वन में नहीं हो रहा तो अब मैं वन और टू रख के देख लेता हूँ, है ना। फिर ये सब हटाता हूँ। जीरो वन में नहीं हो रहा था तो हो सकता है वन और टू में हो जाए। अब देखते हैं, इसमें एट, इसमें, इसमें इलेवन हो गया, है ना, लेकिन इसमें एट है। अगर यहाँ पे मैं जीरो कर दूँ तो ये नाइन हो गया, एट और नाइन हो गया, अब एक का ही डिफरेंस आ गया। देखा तरीका मेरा, सिर्फ आपको पी में खिलवाया, बाकी सब अपने आप होगा। तो देखो पहले रो का समीशन क्या था, अपन यहाँ पे लिख लें, इसको हटाते हैं, ग्रीन कलर से लिखते हैं। इसका फाइव आया, इसका एट आया, इसका नाइन आ गया, देखो एक ही ज़्यादा है, है ना। इसको नाइन एक आध भी दे दें, अब वन और टू ही देने को बचा, वन इधर दे दो, टू इधर दे दो, तो नाइन प्लस वन टेन और नाइन प्लस टू इलेवन, सारी कंडीशन फुलफिल हो गई। और हर केस में देखो के पी से ज़्यादा है। फर्स्ट डे वन में अपन ने कहीं ज़ीरो नहीं रखा, खत्म। अब बताओ क्या ये टफ था? मैं खाना थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल, पूरा क्वेश्चन अपने आप हो जाता। अभी देखो मैंने आपसे कितनी सारी बातें की, उसके बाद भी अभी फिफ्टींथ मिनट चल रहा है और पूरा आपको एक्सप्लेन कर करके बताया कि ऐसा किया करो, ऐसा किया करो। तो खुद से जब करोगे खट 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 तो लेस देन टेन मिनट का क्वेश्चन था, ठीक है। अब तो सिर्फ आंसर देखने, चलो देखते हैं। What best can be concluded about the total number of new cases day two? Day two में total number of new cases eight. What best can be concluded about the number of new cases? L में डे थ्री में कितने? एल में डे थ्री में three. On which day P not have any new case? P में किसी भी न्यू केस नहीं है, डे थ्री में नहीं है, ठीक है। नेसेसरी फॉल्स बोला है, ठीक है। A two new case, T में डे थ्री में दो न्यू केस है, टी में डे थ्री में दो न्यू केस है, गलत है, है ना।
तो फॉल्स है ये, तो यानी फॉल्स है, राइट का साइन लगाओ मतलब सही लिखा है, सही मतलब फॉल्स है, ठीक है, इसमें कंफ्यूज मत होना। नो केस पी में डे टू, अभी ऊपर बात हुई कि डे थ्री में था तो ये भी गलत हो गया, यानी ये भी सही है, बहुत सही है, सही मतलब फॉल्स है। ये थोड़ा सा कई बार लैंग्वेज में घुमाते हैं, आपको नहीं घूमना है। On how many days L and T have the same number of nucleus, पांचों दिन सेम थे, ऑप्शन बी। तो देखो कितना आसान था। तो उम्मीद है ये पार्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, बहुत डिटेल में आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया है, वो पूरा टोटल लिख के भी बता दिया, क्रॉस वेरीफाई वेरीफाई सब कर कुरा के कर लिया अपन ने ये, ठीक है। तो उम्मीद है ये सेट अच्छे से पसंद आ गया होगा। Thanks for watching this video. और अभी तक वीडियो सुन रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो, क्योंकि विदाउट ऐड आजकल मैं पूरे वीडियोस आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। चलो थैंक यू।